बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आई होप आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो कोविड की सिचुएशन से रिलेटेड अब हमारे जो एजुकेशनल एक्टिविटी है वो ऑनलाइन कंटिन्यू रहेगी इंशाल्लाह आगे, और आप लोगों ने भी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से लेक्चर्स को सुनना है। और जैसे आप लोग कॉलेज में प्रॉपर उसको कंसंट्रेशन से सुनते थे, इसी तरह से आप लोगों ने ये ऑनलाइन लेक्चर भी कंसंट्रेशन से सुनना है और अपनी जो है एजुकेशनल एक्टिविटी को नुकसान नहीं पहुंचने देना, ताकि आपकी तालीम साथ साथ जारी रहे। तो जैसा कि हम लोग लास्ट लेक्चर में पढ़ रहे थे, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स देखी थी, vector addition by rectangular components देखी थी। तो आज हम अपने अगले टॉपिक की तरफ जाते हैं जो कि है प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स। लेकिन उस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले ये थोड़ा सा डिस्कस करना ज़रूरी है, इसको ज़रा गौर से देखें आप। हमने पहले एक लास्ट लेक्चर में ये देखा था कि अगर हमारे पास दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स गिवन हों, ए एक्स और ए वाई, तो हम उससे वेक्टर की मैग्नीट्यूड भी निकाल सकते हैं और वेक्टर की डायरेक्शन भी, थीटा भी निकाल सकते थे। हमारे पास मैग्नीट्यूड का फार्मूला आया था A is equal to A X square plus A Y square under the root, और थीटा जो हमारे पास था डायरेक्शन, उसमें वो theta is equal to tan inverse A Y over A X आया था। अच्छा, वो तो था जब हमारे पास कंपोनेंट्स गिवन हो और हमने वेक्टर फाइंड करना हो। अब अगर इसके उलट हमारे पास ए वेक्टर ए की मैग्नीट्यूड और थीटा गिवन हो और हमने कंपोनेंट्स फाइंड करने हो तो वो हम कैसे कर सकते हैं, पहले हम ज़रा ये देख लेते हैं। बहुत ही आसान है, आपको डायग्राम नज़र आ रही होगी। डायग्राम के अंदर आप देख रही हैं, देख रहे हैं कि हमारे पास मेन एक्स वाई प्लेन के अंदर हमने एक ए वेक्टर ड्रॉ किया हुआ है जिसका एक ए एक्स कंपोनेंट है जो कि एक्स एक्सिस के अलोंग है और ए वाई कंपोनेंट जो है वो हमारे पास इसका वाई एक्सिस के अलोंग है। अच्छा, इसको फिर हमने साथ एक ट्रायंगल की फॉर्म में बनाया है, जैसा कि ये हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल होती है। तो इसमें एक साइड बेस, एक साइड परपेंडिकुलर और एक साइड हमारे पास हाइपोटेनियस है। तो इसमें हम अगर दो एंगल स्टडी करें, कॉस थीटा और साइन थीटा, इससे पहले हम टेन थीटा कर चुके हैं जब हमने थीटा फाइंड किया था डायरेक्शन किसी भी वेक्टर की। तो अब हमारे पास अगर हम इसमें एक्स कंपोनेंट इसका फाइंड करते हैं तो एक्स कंपोनेंट में हमारे पास कॉस थीटा जो है वो इक्वल टू होता है बेस ओवर हाइपोटेन्यूज।
तो इस डायग्राम से अगर हम देखें कि बेस हमारे पास क्या है और हाइपोटेन्यूज़ क्या है, तो ट्रायंगल में आपको नज़र आ रहा होगा कि हमारे पास जो बेस है वो बेसिकली इस ए एक्स जो हमारे पास साइड थी ओ से लेकर एम तक, वो ए एक्स है, वो बेस है। हमने उसमें कॉस थीटा में बेस की जगह पे ए एक्स की वैल्यू पुट कर दी। फिर इसी तरह से अगर आप हाइपोटेनियस देखें ओ से लेकर पी तक, तो वो हमारे पास ए है, तो हाइपोटेनियस की जगह पे हमने ए पुट कर दिया, तो हमारे पास फार्मूला बन गया cos theta is equal to A X over A. अब इसमें से अगर हम ए एक्स की वैल्यू फाइंड करना चाहें तो ए जो डिवाइड हो रहा है वो दूसरी तरफ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, A X is equal to A cos of theta बन जाएगा। और सेम इसी तरह से अगर हम वाई कंपोनेंट के लिए फाइंड करें तो अब हम साइन थीटा यूज़ करेंगे, क्योंकि साइन थीटा में हमारे पास ए वाई आएगा, तो sine theta is equal to होता है परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज़। तो इसमें अब हमारे पास परपेंडिकुलर जो है वो एम से लेकर पी तक जो साइड है जिसको ए वाई हमने कहा, और जो हमारे पास इसमें हाइपोटेनियस है वो हमारे पास ए है। ये आपके सामने जो डायग्राम है इसमें आप इसको गौर से देख सकते हैं कि हमारे पास जो एम से पी तक है ए वाई परपेंडिकुलर और ओ से पी तक हमारे पास हाइपोटेनियस। तो हम इसको पुट कर देंगे, sine theta is equal to है परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज़, तो परपेंडिकुलर की जगह हमारे पास आ जाएगा ए वाई और हाइपोटेनियस की जगह पे हमारे पास आ जाएगा ए। तो ये हमारे पास sine theta is equal to A Y over A बन जाएगा, जिसमें से अगर हम ए वाई की वैल्यू फाइंड करना चाहें तो ए उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, A Y is equal to A sine theta हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी तक हमने जितना डिस्कस किया इससे हमें ये बात पता चली कि ए एक्स कंपोनेंट वो इक्वल होता है ए कॉस ऑफ थीटा के, और ए वाई जो हमारे पास वाई कंपोनेंट है वो इक्वल होता है ए साइन ऑफ थीटा के। तो अब अगर हमारे पास किसी भी जगह पे हम किसी भी वेक्टर के कंपोनेंट्स बनाते हैं, जिस तरह से ए एक्स और ए वाई हम पहले देखते रहे हैं, अब हम ए एक्स की जगह पे ए कॉस ऑफ थीटा भी लिख सकते हैं और ए वाई की जगह पे ए साइन ऑफ थीटा भी लिख सकते हैं, क्योंकि हमारे पास ए एक्स और ए वाई इन दोनों के इक्वल आ गया है। तो I hope यहाँ तक आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ये नीचे एक डायग्राम में मैंने इन दोनों दोनों चीज़ें लिख दी हैं। अगर आप ये नीचे वाली डायग्राम देखें आपको इसमें नज़र आ रहा होगा कि ए के दो कंपोनेंट्स हैं, एक ए एक्स और एक ए वाई। ए एक्स वाले कंपोनेंट को हम ए कॉस ऑफ थीटा भी कह सकते हैं और ए वाई वाले कंपोनेंट को हम ए साइन ऑफ थीटा भी कह सकते हैं, क्योंकि अभी ऊपर हमने इसको ड्राइव किया है। तो ये आप लोगों को पता होना ज़रूरी है हमारे नेक्स्ट टॉपिक में जाने से पहले।
तो यहाँ नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है वो है प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स। हमने इससे पहले मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स जो है वो उसकी तीन टाइप्स पढ़ी थी कि multiplication by a positive number, multiplication by a negative number and multiplication by a scalar quantity. उसमें मैंने आपको उस लेक्चर में बताया था कि इसमें एक फोर्थ भी हमारे पास पॉइंट आएगा जिसमें हम दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब ये हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स है कि जब हम दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास उसका आंसर क्या होगा। तो इसमें हमारे पास दो किस्म की सिचुएशन बनती हैं, एक जिसे हम कहते हैं स्केलर और डॉट प्रोडक्ट, और दूसरा जो हमारे पास है वो है वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट। तो इसमें अब हमारे पास नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं स्केलर प्रोडक्ट को। तो आज के लेक्चर में यहाँ तक काफ़ी है। आज के लेक्चर में जो हमने देखा उसमें आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि हमारे पास ए एक्स और ए वाई जो कंपोनेंट्स हैं ये किस तरह से हम फाइंड कर सकते हैं। अगर हमारे पास ए और थीटा दिए गए हों और उसमें ए एक्स जो है वो ए कॉज ऑफ थीटा होगा, ए वाई जो है वो इक्वल टू होगा ए साइन ऑफ थीटा। तो आज के लेक्चर के लिए इतना काफ़ी है। इंशाल्लाह इसको आप अच्छे से रिवाइज़ करेंगे, इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो हम नेक्स्ट लेक्चर फिर जो you start करेंगे उसमें ये यूज़ होगा। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम।